सब्सक्राइब करें हमारा चैनल स्टडी test today और लेटेस्ट वीडियो के लिए इस बेल आइकन को दबाएं।
हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel study test today में आपका स्वागत है। आज पढ़ेंगे अंतःस्रावी तंत्र, जिसे Endocrine System भी कहते हैं। और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और इसका test डिस्क्रिप्शन में Link है, वहाँ पे आप देख सकते हैं। आप हमारे चैनल में रेगुलर बने रहें। कोई भी question में प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, क्योंकि ऐसा वीडियो हमेशा लेके आता रहता हूँ। और यहाँ पे प्रैक्टिस सेट भी कराया जाता है, जिससे कि आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए। तो अब पढ़ेंगे हम लोग अंतःस्रावी तंत्र। तो हम लोग समझेंगे अंतःस्रावी तंत्र के बारे में। अंतःस्रावी तंत्र के बारे में समझेंगे, इसमें से पढ़े और अंतःस्रावी तंत्र में पढ़ेंगे बहिःस्रावी ग्रंथि, अंतःस्रावी ग्रंथि और मिश्रित ग्रंथि। तो तीनों को अच्छे से समझेंगे कि बहिःस्रावी ग्रंथि क्या होती है, अंतःस्रावी ग्रंथि क्या होती है और मिश्रित ग्रंथि क्या होती है। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे बहिःस्रावी ग्रंथि। तो बहिःस्रावी ग्रंथि के बारे में अच्छे तरह से समझेंगे। तो बहिःस्रावी ग्रंथि क्या होती है? तो बहिःस्रावी ग्रंथि इसमें एंजाइम का स्राव होता है। सबसे इम्पॉर्टेंट, जहाँ से question बनने का चांसेस ज़्यादा होते हैं, यह बहिःस्रावी ग्रंथि जो होती है इसमें एंजाइम का स्राव होता है। तो अच्छे से इसको समझ लीजिएगा, बहिःस्रावी ग्रंथि में एंजाइम का स्राव होता है। और जैसे दूध ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि और लार ग्रंथि आदि सब बहिःस्रावी ग्रंथियां हैं। तो Exam में इसका एग्जाम्पल अक्सर देखने को मिल जाएगा आप लोगों को, तो अच्छे तरह से याद कर लीजिएगा आप लोग। और आप समझेंगे मिश्रित ग्रंथि के बारे में। तो मिश्रित ग्रंथि क्या होती है? तो कुछ ग्रंथियां ऐसी होती हैं मिश्रित ग्रंथि में जो बहिःस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि दोनों प्रकार की होती है, और तो उनको हम मिश्रित ग्रंथियां कहते हैं। जैसे अग्नाशय, जिसको पैनक्रियाज बोलते हैं। तो मिश्रित ग्रंथि के बारे में अच्छे से समझ लीजिएगा। इसका एग्जाम्पल तो एकदम अच्छे से याद कर लीजिएगा। जो मिश्रित ग्रंथि होता है अग्नाशय, जिसको पैनक्रियाज बोलते हैं, बहिःस्रावी और अंतःस्रावी दोनों प्रकार के होते हैं। तो इसका जो एग्जाम्पल मेन होता है अग्नाशय, जिसको पैनक्रियाज भी बोलते हैं। तो अच्छे से समझ लिए, समझ लीजिएगा।
और आप समझेंगे अंतःस्रावी ग्रंथि के बारे में। तो अंतःस्रावी ग्रंथि क्या होती है इसके बारे में समझेंगे। तो अंतःस्रावी ग्रंथि में जो इसमें हार्मोन का स्राव होता है, अंतःस्रावी ग्रंथि में हार्मोन का स्राव होता है। और जो बहिःस्रावी ग्रंथि थी उसमें एंजाइम का स्राव हो रहा था। तो अच्छे से दोनों को देख लीजिएगा। अंतःस्रावी ग्रंथि में हार्मोन का स्राव होता है और यह हार्मोन रक्त प्लाज्मा के द्वारा शरीर में विभिन्न भागों में जाता है। और जो इसके एग्जाम्पल होते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि के, पिट्यूटरी ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि और एड्रिनल ग्रंथि और पैराथायराइड ग्रंथि। तो अच्छे से एक बार दो बार वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। इसका तो एग्जाम्पल एग्जाम में ज़रूर देखने को मिल जाएगा आप लोगों को। तो अंतःस्रावी ग्रंथि के जो एग्जाम्पल हैं, पिट्यूटरी ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि और पैराथायराइड ग्रंथि आदि सब अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होती है। तो सबसे पहले इसमें पढ़ेंगे पिट्यूटरी ग्रंथि। अब हम पिट्यूटरी ग्रंथि को समझेंगे। तो पिट्यूटरी, पिट्यूटरी ग्रंथि क्या होती है? तो यह ग्रंथि मस्तिष्क में होती है। जो पिट्यूटरी ग्रंथि होती है यह मस्तिष्क में होती है। इसे मास्टर ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि और सेल टर्सिका भी कहते हैं। इसको तीन नाम से जानते हैं, मास्टर ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि और सेल टर्सिका। तो अच्छे से तीनों को ध्यान से देख लीजिएगा। और इसमें जो एस टी एस हार्मोन होता है यह शरीर में शरीर की वृद्धि का नियंत्रण करती है। और जो एस टी एस की कमी हो जाती है, एस टी एस हार्मोन की अगर कमी हो जाएगी मनुष्य में तो उसमें बौनापन हो जाता है, वह छोटा हो जाता है, बौनापन ही रह जाता है। तो वीडियो को एक बार दो बार ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि एक बार में तो किसी का चेहरा भी नहीं याद होता है। तो कुछ सीखना है तो एक बार दो बार वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। तो आप समझेंगे थायराइड ग्रंथि के। तो थायराइड ग्रंथि के बारे में अच्छी तरह से समझ लेंगे हम लोग। तो थायराइड ग्रंथि होती क्या है? तो थायराइड ग्रंथि, यह ग्रंथि जो होती है वो गले में स्थित होती है। थायराइड ग्रंथि जो होती है यह ग्रंथि गले में होती है। और इसमें से जो निकलने वाले हार्मोन होता है, जहाँ से question अक्सर बनने का चांस होता है, थायराइड ग्रंथि से निकलने वाला जो हार्मोन थायरॉक्सिन है और इसमें आयोडीन अधिक मात्रा में रहता है। थायराइड, थायराइड ग्रंथि में आयोडीन अधिक मात्रा में रहता है और इसमें आयोडीन की जब कमी हो जाती है तो एक घेघा रोग हो जाता है। थायराइड ग्रंथि में अगर आयोडीन की मात्रा कमी हो जाती है तो घेघा रोग हो जाता है। तो ध्यान से समझ लीजिए आप लोग।
आप समझेंगे पैराथायराइड ग्रंथि के बारे में। तो पैराथायराइड ग्रंथि यह गला में थायराइड ग्रंथि के ठीक पीछे स्थित होती है। थायराइड ग्रंथि के ठीक पीछे स्थित होती है पैराथायराइड ग्रंथि। और इसमें पैराथायराइड ग्रंथि में दो प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं। दो प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं, पहला पैराथायराइड हार्मोन और दूसरा कैल्सीटोनिन होता है। तो पैराथायराइड हार्मोन का कार्य क्या होता है? जब रक्त में कैल्शियम की कमी हो जाती है हो जाती है तो पैराथायराइड हार्मोन निकलता है। और जब कैल्सीटोनिन में क्या होता है, जब रक्त में कैल्शियम की अधिकता हो जाती है तो कैल्सीटोनिन हार्मोन निकलता है। जब कैल्शियम की कमी हो जाती है तो पैराथायराइड हार्मोन निकलता है। और जब कैल्शियम की अधिकता हो जाती है तो कैल्सीटोनिन हार्मोन निकलता है। तो ध्यान से सबको समझ लीजिएगा। और आप समझेंगे एड्रिनल ग्रंथि के बारे में। तो एड्रिनल ग्रंथि होती क्या है, कहाँ है? तो एड्रिनल ग्रंथि पेट में होती है, उधर पेट में होती है। और इसमें से जो हार्मोन निकलता है एड्रिनल ग्रंथि से, लड़ो एवं उड़ो या फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन निकलता है। तो ध्यान से इसको देख लीजिएगा, एड्रिनल ग्रंथि से जो हार्मोन निकलता है लड़ो एवं उड़ो, फाइट एंड फ्लाइट, तो इसमें से हार्मोन निकलता है। और इस ग्रंथि के दो भाग होते हैं, एड्रिनल ग्रंथि के दो भाग होते हैं। पहला बा, बाहरी भाग कॉर्टेक्स होता है और दूसरा भाग जो होता है अंदरूनी भाग मेडुला होता है। तो बाहरी भाग कॉर्टेक्स क्या होता है, और जो कॉर्टेक्स से हार्मोन निकलता है वो लिंग हार्मोन होता है जो सेक्स को नियंत्रण करता है। तो अच्छे से देख लीजिएगा कॉर्टेक्स। और जो मेडुला होता है, और मेडुला से जो हार्मोन होता है एपिनेफ्रिन होता है। और जो कॉर्टेक्स में अगर गड़बड़ी हो जाती है तो इसमें एडिसन रोग हो जाता है। तो हमारा उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे, और जो थोड़ा सा नहीं समझे होंगे तो दो वीडियो को फिर से देख सकते हैं। और हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।